जब मैं आई सुहाग वाली रात रे, उसने चुम्मा से किया शुरुआत रे। जब मैं आई सुहाग वाली रात रे, उसने चुम्मा से किया शुरुआत। पहले घूंघटा उठाया फिर बेड पर सुलाया, पहले घूंघटा उठाया फिर बेड पे सुलाया, और कमर में दर्द दिया, रात दिया बुता के पिया क्या क्या किया, ओ रात दिया बुता के पिया क्या क्या किया। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है भोजपुरी रिमझिम में। आप लोग सोच रहे होंगे कि आखिरकार मैं ये गाना आप लोगों के सामने क्यों गुनगुनाया। मैं गाना इसलिए गुनगुनाया rate diya butake क्योंकि पवन सिंह का ये गाना काफ़ी बड़ा रिकॉर्ड दर्ज कर चुका है। जी हाँ, पवन सिंह की बात करें तो इस पवन सिंह के गाने पर rate diya butake पाँच सौ पैंतीस मिलियन व्यूज़ जो है इस गाने पर यूट्यूब पर क्रॉस कर गया है और ये भोजपुरी के इतिहास में पवन सिंह का नाम पाँच सौ प्लस मिलियन में क्रॉस करने वाले गाने के रूप में बन गया है। दरअसल पवन सिंह ने एक पोस्ट शेयर किया है जो कि अपने फेसबुक और official web official Facebook page पे है और उन्होंने हैशटैग के साथ पाँच सौ पैंतीस plus views on YouTube share करते हुए यूट्यूब का लिंक दिया है और रात दिया बुता के पवन सिंह और इंदु सोनाली जो कि इसको गाई है Amarpali Dubey के साथ इन्होंने हैशटैग लगाया है, जिसके बाद से उनको फेसबुक के माध्यम से लोगों को बधाई देने का जो तांता है वो काफ़ी ज़्यादा नज़र आ रहा है। तो पवन सिंह पावर स्टार के नाम एक और इतिहास हो गया है कि यहाँ पर rate diya butake पिया क्या क्या किया जो है वो कहीं ना कहीं पाँच सौ पैंतीस मिलियन क्रॉस कर गया है, जिसको लेकर भोजपुर इंडस्ट्री में पवन सिंह आजकल काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है। बात करें इस गाने को लेकर तो इस गाने को पवन सिंह ने अपने खूबसूरत आवाज़ में इस गाने को गाया है। साथ में अगर हम फीमेल गायिका की बात करें तो वो इंदु सोनाली हैं। लिरिक्स की बात करें तो सुमित सिंह चंद्रवंशी हैं और म्यूजिक डायरेक्टर की अगर हम बात करें तो वो छोटे बाबा हैं। डायरेक्टर जो इसके हैं वो सुजीत कुमार सिंह हैं, तो कोरियोग्राफर जो हैं रामदेवन है। और Wave music पर रिलीज ये गाना अब तक पाँच सौ पैंतीस मिलियन व्यूअर क्रॉस कर गया है, जिसके चलते पवन सिंह ने एक बड़ा इतिहास रच दिया है। बाकी पवन सिंह के इस गाने को लेकर आप क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। न्यूज़ रूम से न्यूज़ लाइव की रिपोर्ट।